नमस्कार दोस्तों मैं रवी आप सभी लोगों का आपके अपने यूटूब चैनल आरेंड आर अपना मोदी केर में आप सभी लोगों का स्वागत और अभिनंदन करता हूँ तो दोस्तों आज एक जबज़श्ट टॉपिक है आपके पास जिसको मैं आज डिटेल में आपको बताऊंगा और वो है वाट इज मेपा तो हम मेपा के बारे में आज जानेंगे समझेंगे और उसको किस तरह से हमें अपने टीम में अप्लाई करना है उस एक्संस को जानेंग तो वाट इज मेपा मेपा रिप्रिजेंट करता है M for month, E for end, P for promotional, A for activity दोस्तों मन्त इंड में वो क्या promotional activity करनी है उसके बारे में आज हम सीखेंगे तो next slide में हम देखते हैं तो first slide बताता है दोस्तों why मेपा हमें month in promotional activity क्यों करना चाहिए तो इसके बारे में बात करते हैं दोस्तों मेपा is important for beginners as well as leaders तो मेपा सभी के लिए चाहे वो beginner हो, just business को start किया हो, 7% or 10% or हो या अच्छा लिडर हो, अच्छे level or title को achieve किया हो सभी के लिए मेपा बहुत जरूरी है its growth your check इसको अगर हम करते हैं तो यह हमारे growth करता है, check को और हमारे income को growth करता है it will multiply your business, यह आपके business को multiply करता है, आप जो भी business करेंट में कर रहे हैं और अगर हम मेपा करते हैं तो उससे हमारा business multiple होता है you can identify the hidden power of your team, इसको करने से आप अपने team के teammates के अंदर के hidden power को देख सकते हैं होता क्या है दोस्तो मेपा हम लोग कब करते हैं मेपा करते हैं मन्त के last five days में तो उसमें हम अपने team mates को सभी को मतलब call करते हैं, बताते हैं कि वो कैसे इसको क्या करते हैं, अपने business को कैसे multiple कर सकते हैं तो उसमें जो भी team mates से हमें result मिलता है तो उससे उनके hidden power हमको पता चलती है और इसको करने से develop working capacity of team spirit, हमारी team में एक working capacity और team spirit की भावना आती है, तो जिससे हम उनके working capability को जान सकते हैं और team bonding के साथ, हम team spirit के साथ, one mission के साथ लगके हम इस team work करते हैं तो developing team bonding and trust level in team, इसको जब हम करते हैं तो हमारे teammates के साथ, हमारे जो down line है, up line है, उनके साथ एक अच्छा connection बनता है, अच्छा bonding बनता है और उसी के साथ trust level भी हमारे team में maintain रहता है दोस्तों, identify the strength है, weakness of each leg and team हमारे जितने भी legs हैं, तो हमें किस leg में क्या focus करना है, क्या weakness है, क्या उनका strength है, strength को हमें और develop करना है अब weakness में हमें उनको training और awareness प्रोग्राम के ताथ उनके उस weakness को remove करके उनको strength level उनका maintain करना है तो दोस्तों ये last के 10 days में हम जो भी करते हैं, उससे decide होता है उस month का income तो हम जैसे क्या होता है कि हम month start होता है, हम लोग अपना goal setting करते हैं, target लेते हैं कि हमको क्या करते हैं इस month ये title achieve करना है, इस month ये income करना है, इस month हमको इतने sponsors, personal sponsors करने हैं इस month हमको अपने team से इतने faster 10% निकालने हैं, तो जितने भी हम goal लेते हैं, वो क्या होता है, first 15 days मेरी purchase आफर होता है तब तक billing हो जाता है, उसके बाद loyalty का billing 25 तक हो जाता है, और उसके बाद ये होता है कि ये month हम सोचते हैं कि अब ये month हो गया, close हो गया लेकिन दोस्तों, last day तक, last minute तक हमको उस पे लगे रहना चाहिए, जैसे कि cricket match हम देखते हैं, तो अगर last over last ball तक भी हम उमीद बना के रखते हैं कि हाँ, कोई न कोई miracle हो सकता है तो इस last five days को हमको मतलब inactive ना हो कि हमको एक अच्छे active leader की तरह काम कर देंगे, तो हमारा business बहुत तेजी से आगे बढ़ेगा तो अब इसके बारे में next slide में हम बात करते हैं, how to do MEPA, हमको MEPA करना कैसे हैं, अभी तो हमने previous slide में देखा कि MEPA क्यूं करते हैं और यहां पर हम कैसे करेंगे उसकी बात करते हैं दोस्तों, तो first point है personal touch and telephone call हमें अपने team के साथ, अपने down lines के साथ personal touch और telephone call करते रहना है उनके क्या है, उनका जो भी planning है, उनका work हो रहा है कि नहीं कुछ उसमें problem तो नहीं आ रहा है, अगर है तो उसको कैसे resolve करना है कैसे उनका motivation level अप करना है और उनसे हमेशा phone पे touch रहना है कि जो भी हो आपस में अच्छा communication बना के रखना है और दोस्तों क्या करना है, check your personal business value, group business value और personal group business value for frontline legs तो हमारे जितने भी frontline legs हैं, उनका हमें regular basis पे उनका personal business value क्या है, उन्होंने personal क्या purchasing किया है और उनके group का business value क्या है, और उनके personal group का business value क्या है, उसको हमें check करना है चेक करने का sense इसमें यह है, कि हम जब check करेंगे, फिर उनका जो भी goal setting में है, target मिला हुआ है हमको उससे, उनको compare करना है कि आप अभी इतना percentage के हैं, आपको इतना और अभी करना है और इसके लिए आप अगर ऐसे से way में काम करते हैं, इस तरह से करते हैं, तो यह easily achieve हो सकता है तो इस तरह से उनको एक बहुत ही support और visualize structure मिलता है, कि हाँ, कि इसको ऐसे हम करेंगे, तब जाके हम easily achieve कर सकते हैं और साथ में यह दोस्तों, next point है, check group business value and personal group business value required for all leaders तो हमारे टीम में हमारे के फ्रंट लाइन ही नहीं, हमारे टीम में जितने भी rising star हैं, जो भी मतलब team को seriously as a business build कर रहे हैं तो हमें उन सभी का personal group business value और group business value हमें check करके उनको update करना है और check all the 7% to 15% level holders to their jump level तो हमें क्या करना है, जितने भी हमारे टीम में 7% हो, 10% हो, 13% हो, 15% हो इन सभी level holders को हमें उनको motivate करना है कि वो अपना level jump करें क्योंकि दोस्तों level jump कब होता है, जब हमारा business बढ़ता है तो level jump होगा, तो हमारा क्या है, हमारा income बढ़ेगा हमारा team का income बढ़ेगा, हमारा team बढ़ेगा तो हम बढ़ेंगे तो दोस्तों इसी मतलब यही मोटो है इस बिजनिस का कि हाँ जितना बड़ा टीम होगा उतना बड़ा इंकम होगा और जितना बड़ा टीम डिवलफ होगा आपके नीचे जितना बड़ा टीम डिवलफ उतना बड़ा आपका इंकम होगा और टीम के नीचे जितनी बड़ी टी टीम बनेगी टीम का इंकम होगा तो दोस्तों इसमें सेवन से हमें 15% लेवल होलडर्स को फोकस करके हमें उनकों लेवल को जंप करना है तो जैसे कि हमारे बिजनिस का है जैसे कि जैसे हम डारेक्टर क्वालिफाई होते हैं तो हमारे नीचे का जो बिजनिस होता है 1250 पीवी क होना चाहिए और हमारे नीचे जैसे ही जो 15 percenter है वो 16 percenter होता है तो वो director qualify होता है तो हम बन जाते senior director. Senior director बनते ही क्या होगा कि हमको अपना personal business volume personal group business volume हमें 1100 maintain करना होगा other then 16 percenter जो पहुंचा हुआ है. तो हमको क्या कहते है जितने भी downline में जितने भी 16% के भी लो हैं उन सब को हम focus करेंगे 16% यह director qualify कराने के लिए तब ही जाके हमारा title और income और तेजी से आगे बढ़ेगा और जितने ज़्यादा directors होंगे हमारे नीचे हम उतने ही अच्छे level को achieve कर सकते हैं हमारा income बढ़ सकता है और उसके बाद दोस्तों हम focus करते हैं बात कर चुके हैं हम कि हमको कैसे उनको बताना है कि उनका level कैसे जंप होगा थोड़ी सी अगर हम मेहनत और कर देते हैं तो check for the first start 10% go through the enrollment report अगर हम enrollment report चेक करते हैं तो उसमें हमें पता चलता है कि first 10% कौन कौन qualify कर सकता है उसको qualify करने के लिए कितना personal group business volume का required है और वो कितने का और मतलब effort थोड़ा सा effort और कर देता है तो वो कैसे qualify हो जाता है qualify करके company का faster 10% का जो भी benefit है वो ले सकता है तो दोस्तो faster 10% के बल जो qualify करता है उसको नहीं है उसके साथ company जो भी leaders है जिनके भी नीचे faster 10% qualify होते हैं उन leaders को भी company कुछ न कुछ promotion के रूप में उनको देती है तो दोस्तों ये था कि अगर हम अपने team के focus करते हैं team को बढ़ाते हैं तब भी क्या करते हैं हमारा business बढ़ता जाता है और उसके बाद call personally and sit with the team visualize the benefit of their jump level तो हमको क्या करना है अपने team के साथ बैटना है मेभी वो आप physically बैट सकते हैं और क्या कहते हैं जूम पे भी benefit को ले शकते हैं you have to double your action on MEPA आप नार्मल डेज में जो action करते हैं उस action को आप MEPA करने के time में double कर करके करिए जो की आपके income को भी double करता है तो last point आता है create more and more 100 PV achievers in your team तो दोस्तों हमको क्या करना है अपने team में culture बनाना है 100 PV पर मंथ करने का personal purchase value जो होता है 100 PV सभी का अगर हमारे team में दोस्तों अगर 100 लोगों का team है अगर 100 में अगर 50 लोग भी 100 PV करते हैं तो हमारा हो हो जाता है 50,000 हो जाता है दोस्तों 5,000 हो जाता है तो इस तरह से हमको क्या करना है अपने टीम में जितने भी maximum people को हमें four principles apply कराना है core member बनाना है को में core member का rule है कि हमें 100 PV करना है तो जैसे कि हम अगर example देखते हैं कि अगर हमारे टीम में 100 people हैं अगर वो 50 PV करते हैं तो आपका होता है 5,000 अगर वही अगर 100 PV करते हैं तो होता है आपका 10,000 तो छोटे से difference है कि 50 से 100 में आप देख सकते हैं हमारा income हमारे टीम का income just सभी लोगों का income double हो रहा है और वो 100 PV करने के लिए हम लोगों क्या करते हैं कोर principle में भी apply होता है यह और 100 PV करना कोई difficult नहीं है उसके लिए दोस्तों थोड़ा समय आपका और समय लेता हूं बताता हूं जैसे दोस्तों हमको करना क्या है कि हमको अपने customers retail customers maintain करने हैं अगर आपके पास 10 retail customer होते हैं वो कोई मुश्किल नहीं है हम सभी लोग 10 retail customer बना सकते हैं बस focus हमें करना होगा कि अपने product के बारे में हम कैसे उसकी benefit के बारे में अपने customer को share करें तो दोस्तों अगर सपोज हमारे पास 10 retail customer हैं और वो इच customer केवल आपसे 500 का भी अगर product हर मन पर्चेश करता है तो आपका total होता है 5000 और 5000 इक्वल टू 100 PV आप अगर 5000 का product purchase करते है तो 100 PV आप जो कर रहे हैं वो आप रिटलिंग करने लगते हैं तो इसली आप 100 PV कर सकते हैं और इसी business भी आगे वो बिल्ड करते हैं तो दोस्तों ये कुछ point थे जिससे कि हम मेपक के लिए apply करते हैं और मेपक को हम करके एक छोटी सी extra effort करके last five days में हम अपने business को income को बड़ा बना सकते हैं तो दोस्तों आज का ये topic था और wish you a very happy closing इस मन्त के closing के लिए आपको बहुत बहुत शुप कामना है आप सभी लोग जल्द से जल्द global black diamond director title को achieve करें हमारी यही दुआ है दोस्तों तो thank you so much friends अगर आपने अभी तक हमारे channel को like और subscribe नहीं किया तो please like और subscribe करें ताकि हमारा आपसे interaction connection बना रहे और हमें आपके लाइक और subscribe से हमें motivation मिलता है ताकि हम इसी तरह का वीडियो आपके लिए लाते रहें दोस्तों thank you so much कि जपके तोज स्वते